हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चनल में कपड़े के दो पीसिस का यूज करके आज बनाएंगे बहुत ही प्याला सा और्गनाईजर बैग कह लिजे, स्टोरेज बैग कह लिजे मैं यहाँ पर कोई भी कॉर्नर नहीं कट करूँगी ना ही कपड़े का एक इंच भी बेस्ट होगा तो लिए बनाना शुरू करते हैं जो पहला पीस लिया है मैंने लेंद है इसकी 28.5 इंच और विर्थ है इसकी 12.5 इंच दूसरा लिया है लंबा वाला पीस इसकी लेंद है 32 इंच और विर्थ है इसकी 7.5 इंच दोनों पीस ले लिया है मैंने जो यह लंबा वाला पीस देख रहे हो आप इस पे हमें जिप को अटाच करना है जिप थोड़ी सी पढ़ा का ले लिया करिए दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ है और हमें यहां से यहां तक ऐसे रखते हुए सिलाई लगाना देखें दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रख लिया है यहां से यहां तक पूरे पर हमें सिलाई लगा लेना है तो यह मैं इस तरीके से सिलाई लगा ली सिलाई लगाने के बाद देखें मार्जन जो है इसको अंदर की तरफ पलट लेना है और इस पर 가면 रफों से कि फोल्ड कर लेना है तो जैसे मैं यह फोल्ड कर रही हूं बस ऐसे ही आपको इनी रृफ सैट के ऊपर रखते हुए हुए तो बहुत सिंपल है देखें एक side मैं stitch कर रही हूँ, अभी एक side open है, मैंने दिखाने के लिए आपको दोनो side से fold किया था, जब आप stitch करोगे तो सिर्फ एक side fold करके stitch कर लीजेगा, दूसरे side से भी आपको ऐसे fold करना है और पूरे पर सिलाई लगाना है, देखें finishing आ चुकी है, अब हम डालेंगे इ दूसरे wire को, insert का लिया, देखें wire को मैंने उपर पकड़ा हुआ है, हलका सा push करेंगे, इस तरी से पकड़ लेंगे, और हलका सा push करेंगे, तो zip में हमारा runner जो है, easily insert हो जाएगा, अब जैसे इस तरफ डाला है, सेम तरीके से हम दूसरे side भी डाल लेंगे, तो इस side भी तरीक एक side से डाल लिया, मैंने दूसरे side से भी देखी, insert हो चुका है, तो यहाँ पर मैं दोनों को center में ले आई हूँ, अब जो zip थोड़ी सी बड़ी हुए, उससे cut कर लेंगे, तो दोनों side से मैंने cut कर लिया, तो अब इसका काम हो चुका है, जो यह लंबा वाला piece था, इसका का हो चुका है, अब दूसरा वाला piece लेंगे, अब इसे ऐसे fold कर लेंगे, देखे, दोनों corner को आपस में मिला लेना है, मिलाने के बाद इसमे slightly round shape देना है, बिल्कुल हलका सा, आप चाहो तो नहीं भी दोगे shape तो भी चलेगा, और अगर हलका सा shape दे लोगे, तो देखने में थ center point निकालना, तो ऐसे fold कर लीजे, fold करने के बाद बस आपने निशान लगा लीजे, देखे, इस तरीके से निशान लगा लीजे, निशान हमें सीधे side लगाना है, एक अपड़ेक जो सीधी side है, वहाँ पर निशान लगाईएगा, इस तरीके से, यहाँ पर दो center point आ चुके ह पास से भी आपको एक बार दिखा देती हूँ, यह देखे, एक निशान यह आ चुका है, और एक निशान यह आ चुका है, अब हमें लंबे वाले piece पे लगाना है, जिप वाला जिसमें zipotage किया था, इसके विर्थ वाले portion में लगा लीजे, center point, एक center point यहाँ पर लगा इसे भी ऐसे fold करके, इसका center point निकाल लेंगे, दो center point आ चुके हैं, अब यह जो पहले वाला piece था, इसके दो center point आये थे, इसके center point से attach कर देंगे, कपड़े की सीधी side दोनों आपस की तरफ रहेगी, तो जो कपड़ा floor पे रखा हुआ है, उसकी सीधी side उपर की तरफ है, और तो कपड़ा हाथ में है, जीप वाला, उसकी सीधी side नीचे की तरफ है, दोनों के center point को आपस में मिला लेना है, और pin कर लेना है, दूसरे side से भी center point को आपस में मिलाना है, थोड़ा मैं pass कर दे रही हूँ, यह देखे ये निशान को इस निशान से मिला लेना है, और pin कर लेन यहां पर मैं पिन लगा लूँगी, पिन लगाने से फिक्स हो जाएगा, अब देखिए आपको सिलाई लगानी है, यहां से यहां तक, इस पर सिलाई लगा लीजे, यहां से यहां तक सिलाई लगानी है, और दूसरे साइड से यहां से यहां तक सिलाई लगानी है, तो दोनों जब जिप में अटच होगा तो हमारा फ्लैप बन जाएगा तो बहुत सिंपल इसको बनाना देखिए जब आप सिलाई लगाते हो ना जब सिलाई लगा के आप यहां तक आते हो तो आपको मशीन को आगे बढ़ा लेना है मैंने आपको समझाने के लिए मशीन से हटा लिया थी आप जब सिलोगे तो इसको बस सिलते जाना आगे बढ़ा लेना मशीन तो देखिए पूरा हमारा यहां पर अच्छे से फिटिंग बैट जाती है यहां पर मैंने जो फरस स्टेप के था राउंड में हलका दे दिया था अगर आप नहीं भी दोगे तो भी चलेगा ऊपर से देखिए इस तरीके से हमको पूरा स्टिच कर लेना है तो मैं एक बार इस तरीके से मजर्मेंट दिखा दे रही हूं आपको देखिए कहीं भी कुछ छोटा बड़ा नहीं है बिल्कुल जाके फिटिंग बैट जाती आराम से तो इस तरीके से जिर्पले पार्ट को भी हमें अटाइच कर लेना है यहां तक पूरा स्टिच हो जाएगा तो देखिए इस तरीके से यह इस पर अटाइच हो जाएगा और यह वाला इसमें स्टिच हो जाएगा दोनों स्टिच कर लेने हैं अपस में फ्लैप को तो इक बड़ मैं मशीन पर बता देती हूं तो आपको और कुमारी अंदर ही रहेगी बस आपको यहां से गुमा लेना है इसको इस तरीके से अब घुमा घुमा के पूरे कपड़े को अड़ेस्ट करते हुए आपको स्टिच कर लेना है यह देखे जहां पर हलका सब गुलाई दिया हुआ है यहां पर आपको जीप वाला जो पोशन है इसको खीचना नहीं है बहुत-बहुत हलके हाथों से स्टिच करिएगा और इस तरीके से पूरा यह कपड़ा जो है इस वाले पोशन में अज़ेस्ट हो जाएगा दूसरे साइट भी हम राउंड पे आ गए हैं यहां भी हलके हाथों से स्टिच करिएगा और घुमाते हो यह मेरा base बन चुका है अब आप ऊपर बागी है यह जीप जताको यहां से मचिन को आगे भड़ा लीजिएग् virtues बिला पांट से स्टिच कर रही हैं यहाँ से पकड़ते हुए पूरे जीप वाले पार्ट को यहां आट से स्टिच कर लेंगे देखें यहाँ पर मैं stitch कर रही हूँ यहाँ पर भी round पर आएंगे तो हलका सगुमाते हैं stitch कर लेंगे मैंने पूरा stitch कर लिया है अब जी पले side से open करेंगे पलट के सीधा करेंगे और सारे corners और sides निकाल लीजी अच्छे से देखें जो rough दिख रहा है न इसको आपको एक्स्ट्रा पट्टी से finish नहीं करना है बिल्कुल सिंपल तरीका सिर्फ दिखाने और समझाने के लिए देखें जहां मैंने हाँ से पकड़ा था अंदर तरफ सेम तरीके से बाहर के सैट भी निकाल के बस वही पर आप मशीन चला लीजे तो जो आपकी रफ साइड है जो मार्जन वाला वो अंदर सिलाई में दप जाएगा पाइपिंग का शेप भी आजाएगा एक्स्ट्रा पट्टी लेकर आपको फिनिश नहीं करना पड़ेगा तो आपका टाइम भी बचेगा और आपकी महनत भी तो देखे जहाँ जहाँ पे ऐसे शेप बना है वहाँ वहाँ पे आप मशीन चला लीजे तो मैं दिखाने के लिए आपको बार-बार निकाल ले रही हूँ जब मैं बनाती हूँ तो पूरा एक लाइन से ही बिल्कुल स्टिच करते जाती तो देखे जहाँ पे राउंड है वहाँ पे ऐसे शेप निकाल लीजे राउंड वाला और मशीन से ऐसे कपड़े को घुमा लीजे तो आपका शेप भी आ जाएगा और कहीं भी रिंकल नहीं आएगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये स्टोरिज बैक बनके त्यार हो जाएगा देखे जहाँ पे राउंड है इस तरीके से फ्लैट कर लीजे कपड़े को और सिलाई लगा लीजे तो जहाँ जहाँ राफ है वहाँ वहाँ आपको सिलाई लगानी है शेप भी आ जाएगा और राफ आजस भी अंदर दब जाएगे तो यहाँ पर सिलाई लग चुकी है अब देखिए हमारा बिलकुल ये शेप में तो आ गया है अंदर कोई rough edges नहीं है अंदर सब दख चुके हैं धागे रेशी जो भी थे अब देखिए जीफ पली साइड एक साइड से तो फिनिश हो चुकी जब स्टार्टिक में मैंने जीफ को अटाइच किया था अभी फ्लैप में टाइच होने के बाद ये हमें rough side दिख रहा है तो इस rough side को भी हम simple straight party से finish कर लेंगे इसे दो side से fold करेंगे और उपर से भी fold कर लेंगे और यहां से आपको पूरा stitch करते जाना है ताकि rough side अंदर दब जाए और हमारा finishing से back बन जाए अब बनाएंगे handle तो handle के लिए मैंने लिया है length 7 इंच है और width है इसकी 5 इंच इस तरीके से fold करना है 1 fold, 2 fold और एक और fold इस तरीके से हमें पूरे पे सिलाई लगाना है और handle बनाना है तो मैं सिर्फ एक handle लगा रही हूँ, आप चाहो तो 2 handle बनाके दोनों sides पे लगा सकते हो मैं front side लगाऊंगी अब देखे जो front side था हमारा यहां पे same distance लेके easily बस stitch करना है देखे राउंड में दिख रहा है आपको, बस सामने आप same distance ले लिजे, दोनों side से fold करके हमें center में इसको stitch कर लेना है तो यहां पर bag हमारा complete हो चुका है और मैंने इसे specially बनाया है अपने बच्चे के bottoms रखने के लिए babies के जित्ते भी trouser होते हैं, pyjami होती है, diaper वगरा आप रख सकते हो तो अगर आप भी छोटे बच्चे की मा हो तो please इस तरीके के bag बनाये आपको बहुत काम आएंगे इस winters में तो बहुत ही काम के हैं, इसके लावा आप कहें travel वगरा करते हो अपनी trolley ले जाते हो या travel bag तो इस तरीके के bag में आप कुछ भी store करके अपने कोई भी कपड़े या undergarments वगरा एक तरफ कर लीजिए आपको बहुत काम आएगा और आपकी कपड़े भी mashup नहीं होंगे, तो तयार measurement देख लेते हैं इसका, length इसकी है 12 inch, ऐसे width है इसकी 10 inch और इसकी height, तो इसकी height है 7 inch तो इस तरीके से ये प्यारा सा cute सा हमारा bag बन के तयार हो चुका है storage bag वो भी कपड़े के सिर्फ एक टुकड़े से, जीहां कपड़े का सिर्फ एक टुकड़ा चाहिए और कुछ भी नहीं लगाऊंगी, ना ही lining, ना ही form और ना ही rise bag, ठीक, बो सिर्फ कपड़े का एक टुकड़ा काफी है और ये कपड़ा मोटा है, bedsheet का ले सकते हो, curtain का ले सकते हो, कोई मोटा कपड़ा ले लिजे इसको flat बिछा लिया है, length इसकी 41 inch, दीखे मैं pass कर दे रही हूँ और इसकी width है 28.5 inch अब मैंने लिया है zip, zip है 29 inch की, तो जो इसकी width वाला area है, 28.5 inch वाला, ऐसे zip को open कर लेंगे और दोनों side इसको stitch करना है, तो एक side इस तरफ stitch कर लेंगे, और एक side ये वाले, इस तरफ तो zip की जो सीधी side है, इसको अंदर की तरफ रखना है, और इस किनारे से लेकर, इस किनारे तक हमें इसको stitch कर लेना तो यहाँ से लेकर, यहाँ तक पूरे पर सिलाई लगाना है, इसको pallet के इसके उपर top stitch लगा लेना है अब जैसे इस तरफ stitch करना है सेम तरीके से दूसरे side भी zip की सीधी side अंदर की तरफ रखना है stitch करके पलट कर टॉप stitch लगा लेना है तो देखे मैंने ये stitch कर लिया है पलट कर टॉप stitch लगा लिया है दोनों side पर अभी इसके rough edges दिख रहा है तो इसको simple state पट्टी से ऐसे fold करेंगे सीधी side बाहर की तरफ है ऐसे fold कर लिजी दोनो side से जरा जरा सा और इस किनारे से लेकर इस किनारे तक पूरे पर हमें सिलाई लगाना है इससे हमारी zip जल्दी खराब नहीं होगी और long lasting चलेगी तो ऐसे fold करके पूरे पर सिलाई लगाना है तो जैसे इस तरफ करना है सेम तरीके से दूसरे side भी state पट्टी लेनी है थोड़ा-थोड़ा सा fold करना है और एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक हमें stitch कर लेना तो इसके rough edges फिनिश हो जाएंगे zip हमारी फसेगी ने जब zip को open करेंगे तो और long lasting चलेगी देखें, finishing से हमारी सिलाई हो चुकी है कोई भी rough edges नहीं है तो अब हम डालेंगे इसमें runner तो देखें, zip में जो दो wire निकालने है zip में wire होता है, इसमें थोड़ा से wire निकाल लीजे, खीचके दोनों wire निकल जाएंगे, देखें, दो है और runner का जो face वाला part होता है इसमें दो hole होते हैं, इसको इसमें इंसर्ट कराना है अब इसमें भी दोनों hole को फसाने है और अंदर से इंसर्ट करा लेना है तो हलका सब push कर ये, दोनों wire को पकड़के, ये आराम से अंदर चला जाएगा तो ये दो, जो runner डालते हैं ना हम लोग, ये इसी तरीके से डाले जाते है उल्टा कर लिया मैंने तो देखें, वन पीस है अब इसको आपको adjust करना जो उपर zip लगी है, इसको ऐसा adjust करना है कि नीचे की तरफ आ जाए 4 इंच का चारो तरफ से ब्लॉक बनेगा, पर आपको 6 इंच अगर आप 5 इंच का ब्लॉक बनाओगे तो 2 इंच का एक्स्ट्रा मार्जन लेख चरूँगे जैसे मैं 4 इंच का ब्लॉक बनाओगी तो मैं 6 इंच पर इसको adjust करूँगी यानि उपर से लेकर zip तक का इस 6 इंच का, देखें, एंची टेप रखा तो मैंने आपने देखा होगा 6 इंच पर मेरा आ गया था सेम तरीके से देखें अभी कम है अब मैं square adjust करूँगी तो पूरा total हमें 6 इंच पर इसको adjust करना उपर से तो उपर top वाले part से zip तक का देखें इस 6 इंच पर आ रहा है अब मैं यहाँ पर pin लगा लूँगी तो सेम तरीके से दोनों है देखें सेम डिस्टेंस पर 6 इंच पर तो यहाँ पर लगा लूँगी पिन अब पूरे कपड़े को set कर लेना है तो top से हमारा zip तक का जो distance है वो 6 इंच है अब एक सिलाई इस सेट लगानी है और दूसरी सिलाई और इस तरीके से फोल करते है पूरे पर सिलाई लगाना जित्ते भी धागे रेशे जो भी रफ है जैसे सारे फिनिश हो जाएंगे दोनों सैट से ऐसे ही स्टिच करना है लेकि मैंने स्टिच कर लिया दोनों सैट से और यह बिल्कुल फिनिशिंग से स्टिच हो चुका आप बनाएंगे इसके कॉर्णर तो मैं 4x4 का ब्लॉक बनाऊंगी चारो कॉर्णर पर अगर आप स्टोरेज बैग और बढ़ा चाहते हो तो लेंध विर्थ में 2-2 इंच बढ़ा दीजेगा जो पहले मेजरमेंट बताय और से भी फोल्ड है तो जो सिंगल पीस से बनता है वो और भी ज़दा मजबूत होता है एक सिलाई यहां पर लगाना तो चारो कॉर्णर बना लेने ऐसे खीचना है और इस्टिच कर लेना तो दूसरी सिलाई इसी तरीके से तीसरी सिलाई और यह चौथी सिलाई सिंपल हमें सिलाई लगानी है बस तो देखे मैंने सिलाई लगा ली चारो कॉर्णर पे इसके कॉर्णर बनके अच्छे से यही इसकी हाइट हो जाएगी अब जित्ते भी रफ अज़ेस है ना फोर स्टिप ली है मैंने वन वन इंच की सेन तरीकिस तोड़ तोड़ा सा फोल्ड करेंगे और इसको अंदर रख तो इस्टिच कर लेंगे तो यह भी फिनिशिंग से हमारा इस्टिच हो जाएगा तो सारी फिनिशिंग आ जाएगी बैग में कहीं भी कोई रफ एज़ेस नहीं होंगे जिप पे मैंने स्टेट पटी लगाई थी सारे कहीं भी देखे कोई भी धागा वागा नहीं निकला है और बिल्कुल सफाई से हमारा बैग बन के रेडी हो चुका है सिंगल पीस ओफ फैब्रिक से बना है जिप को ओपन कर लेंगे पलट के सारे कॉर्णर्स निकाल लीजी अच्छे से जिप भी देखे किती फिनिशिंग से बनी है हमारी तो जिप भी फसेगी नहीं तो यह मैंने पलट के सीधा कर लिए देखे इस तरीके से अब बनाएंगे इसके बैल्ट के लिए मैंने कपडे की दो पत्यान ली है लेंग थे 25 इंच और विर थे 3.5 इंच इसको फोल्ड करेंगे वन फोल्ड टू फोल्ड और एक और फोल्ड तो इस तरीके से चौड़ी बहुत पत्ली पत्ती नी बनानी है बैल्ट हमें थोड़ी सी चौड़ी बनानी है बैक के कॉर्डिंग ठीक है तो मैंने लंबी लंबी स्टिप लिए अब इसी को इसी तरीके से तरीके से फोल्ड करना है और स्टिच कर लिया है बिल्कुल सिंपल तरीका है बिल्कुल सीधी मैंने दोनों बेल्ट अटैज कर लिए और हमारा जो स्टोरेज बैग है बिल्कुल बनके रेडी हो चुका है तो अब मैं इसमें आपको रखकर दिखाती हूं रजाईया तो इस बिल्कुल लाइट वेड है जैपुरिया रजाई अगर आपकी हैवी वाली है तो आप सिंगल र बनाने के बहुत इजी तरीके पर सबसे आसान तरीका अब तक का यह है सबसे आसान मतलब बिल्कुल इजी तरीका है इतना मजबूत क्योंकि देखिए कपड़े को फोल्ड कर के बनाये है दो पीस में तब भी जॉइंट लगता तो बहुत आसान है देखिए दो तो आपकी single एक आएगी बहुत हैवी होगी तो इस सिंगल बेट की आपकी double बेट की होगी तो एक आजाएगी तो आप अपने according बना सकते तो मैंने pattern सिखा दिया आपको basic सिखा दिया बिल्कुल देखे 20.5 इंच लेंच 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 और इसकी width है 14 इंच और इसकी height देख लीजे इसकी height है 8 इंच ठीक तो आप अपने according length फिर जो मैंने बता है दो दो तिन तीन इंच बढ़ा लीजे block को 5 इंच 6 इंच जितना करना चाओ आप अपने according कर लीजे देखे single piece से बना क्या लगा कुछ भी निलगा सिफ एक कपड़ा लगा है मोटा कोई भ लाइक शेयर कर दीजेगा और अगर मेरे चैनल पर आ चुक है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ थैंक यू